Aligarh Muslim University में अगर कोई भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड है, खासकर एलेवेंथ कॉमर्स स्ट्रीम में एडमिशन को लेकर, तो उसे चाहिए कि सबसे पहले उसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसे उसे एसेस कर ले एंड उसके बाद फिर वो तैयारी करे। उसमें जो हमारा पहला जो सजेशन रहेगा, खासकर एंट्रेंस को क्लियर करने को लेकर, तो सबसे पहले बता दें कि एक तो वो Syllabus पहले पकड़ लें, यानी Syllabus पे पहले अपना वो पकड़ बनाएं, और दूसरा उसके जस्ट बाद जो है वो Question पेपर, और उन दोनों को स्टडी कर कर एक स्टैंडर्ड क्रिएट करने की कोशिश करिए कि Question का स्टैंडर्ड क्या है, फिर उसी के हिसाब से अपनी तैयारी रखें। और इन थर्ड थिंग ये कि मैक्सिमम टाइम आपको रिवीजन करना है, जितना ही ज़्यादा आपको रिवीजन करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको उस चैप्टर पे, उस टॉपिक पे पकड़ बनता जाएगा, और एट द एंड में फिर आप जब entrance exam देंगे तो फाइनली आपका एंट्रेंस भी क्लियर होगा। अब इसके अलावा हम कुछ बेसिक चीज़ें बता दें। वैसे तो ये है कि इस पर वीडियो आएगी, जो स्टूडेंट सेलेक्टेड है उनका वीडियो आएगा। देखिए सीनियर सेकेंडरी बॉयज़ में, क्योंकि वहाँ पे स्कूल जो है खासकर कॉमर्स स्ट्रीम के लिए वो चार स्कूल है, और इसमें जो बॉयज़ का है और एस टी एस, इसमें जो सीट्स है वो 110 है और 50 है, और एम यू सिटी स्कूल में भी 50 है। सिर्फ सीनियर सेकेंडरी गर्ल्स स्कूल में यहाँ पे 60 सीट्स है, यानी कि सिर्फ 60 सीट ही है जो कॉमर्स स्ट्रीम में गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए है। इसके अलावा जो रिमेनिंग जो सीट्स है वो बॉयज़ स्टूडेंट्स के लिए है, जिसमें ओवरऑल अगर देखा जाए तो 210 के आसपास में सीट्स है सिर्फ बॉयज़ के लिए, और 60 सीट जो है वो सिर्फ गर्ल्स के लिए है। तो अब इसके बाद हम अगर eligibility क्राइटेरिया की बात कर लें, यानी कि क्वालिफिकेशन की बात कर लें, तो आपने जहाँ से भी टेंथ दिया हो, चाहे वो किसी भी स्टेट बोर्ड से हो सकता है या सेंट्रल बोर्ड से हो सकता है, तो एटलीस्ट आपका 45% मार्क्स होना चाहिए। आ, मतलब ये है कि जब जैसे अगर सपोज़ कर ले आप एंट्रेंस क्लियर कर दिए और जब एडमिशन लेने जाएंगे तो एटलीस्ट उस टाइम है ना आपका 45% होना चाहिए। अभी फॉर्म फिल करने के टाइम हो या ना हो कोई इशू नहीं है, पर जब आप एडमिशन लेने जाएंगे तो उस टाइम आपका 45% होना चाहिए, नहीं तो आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम एज लिमिट की क्राइटेरिया की बात कर ले, खासकर एलेवेंथ कॉमर्स स्ट्रीम में, तो 19 इयर्स है, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और सिलेक्शन का प्रोसेस तो आप समझ सकते हैं, और ये टेस्ट देना होता है। लेकिन ये भी रिमाइंड करते हैं कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि क्या इसमें वाइवा वगैरह भी होता है या इंटरव्यू वगैरह भी होता है। ऐसा कुछ नहीं है, बस आपको एंट्रेंस क्वालिफाई करना है। जैसे ही क्वालिफाई कर ली समझिए आप, आपका एडमिशन होगा, एडमिशन होने के बाद फिर आपके क्लासेस चलेंगे। इस तरीके से आप AMU का स्टूडेंट्स हो जाएंगे। वही अगर पेपर यानी exam pattern की बात कर लें, यानी Question पेपर की पैटर्न्स की बात कर लें, तो जो Question पेपर होंगे वो सोशल स्टडीज़ से 60 मार्क्स के होंगे और मैथमेटिक्स से 20 मार्क्स के होंगे, और general knowledge and Indo Islamic culture से 10 ऑन 10। ये समझिए जैसे आपका M C Q S, M C Q S based question रहेगा और आपको 100 Question रहेगा दी जाएगी, और उसी Question में जो आपके 60 मार्क्स के जो Question है वो सोशल साइंस, सोशल स्टडीज़ से है। सोशल स्टडीज़ में भी देख सकते हैं सिविक्स है, इकोनॉमिक है, हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी है। तो अभी मैं इसका Syllabus भी दिखा दूंगा। और मोस्ट ऑफ प्रोबेबली जो पिछले साल जो टेस्ट सेंटर था वो देख सकते हैं, यूपी से लेके वेस्ट बंगाल एंड बिहार तक इसका सेंटर था, और जम्मू कश्मीर में, कश्मीर में भी था। पर जस्ट कोविड के वजह से टेस्ट सेंटर को थोड़ा सा कह सकते हैं इलोंगेट ना करके उसको कंप्रेस कर दिया गया। इसके अलावा अब मैं आपको Syllabus दिखा देता हूँ।
Syllabus को लेकर अगर हम बात कर लें तो दो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। एक तो सबसे पहले ये कि आपका जो Syllabus है वो सेम एज इट इज़ जो कॉमर्स का है वही ह्यूमैनिटीज़ का भी है, तो Syllabus में कोई फ़र्क नहीं है, मतलब दो कोर्सेज़ का। ये अलग बात है कि कॉमर्स का सेपरेट पेपर होता है और ह्यूमैनिटीज़ का भी सेपरेट पेपर होता है, पर Syllabus दोनों का कॉमन है। इसके अलावा अगर हम बात कर लें, जैसे मैंने कहा ही कि आपका सोशल स्टडीज़ का पेपर में civics, economic history and geography पूछा जाएगा और मैथमेटिक्स में आप समझ सकते हैं, मेरे ख्याल से इसमें ट्वेंटी मार्क्स का पूछा जाएगा और ये सिक्सटी मार्क्स है। और ये general knowledge and and Indo Islamic culture जो है वो टेन टेन मार्क्स का पूछा जाता है। खैर, अब हम Question पेपर के पैटर्न की बात करें तो आपके तीन लैंग्वेज में, मतलब ये है कि इंग्लिश, हिंदी, उर्दू तीन लैंग्वेज में आपके Question पेपर होंगे। इसके अलावा इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। वही अगर आपके Syllabus की बात कर लें तो देख सकते हैं power sharing, competition and contestation in democracy, outcomes of democracy, इस तरीके से challenges in democracy, what is democracy, electoral politics in democracy, citizens rights in democracy democratics. और इस तरीके से फिर अगर देखा है तो इकोनॉमिक में भी आप देख सकते हैं ओवरऑल मेरे ख्याल से टेन का चैप्टर दिख रहा है। और ये एक बार ये है कि अगर जिस भी स्टूडेंट्स को ये Syllabus चाहिए होगा तो मेरा एक सजेशन ये रहेगा कि वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram का link है, वहाँ मैंने इसे सेंड कर रखा है, वहाँ जाकर आराम से इस पीडीएफ का एक्सेस कर सकते हैं। एंड इसके अलावा देख सकते हैं जैसे स्पोर्ट्स एंड पॉलिटिक्स से Question पूछा जाता है, फार्मर्स एंड पीजेंट से, फार्मर्स एंड सोसाइटी से, तो ये तो आपके चैप्टर्स ही हैं हिस्ट्री में। तो वो हिस्ट्री में ऐसा लग रहा है कि ओवरऑल जो चैप्टर्स जो है वो मोस्टली टेंथ, मतलब टेंथ बेस है। टेंथ का जो सोशल साइंस का जो पार्ट है एनसीईआरटी, क्योंकि आप एनसीईआरटी, मेरा सजेशन है कि एनसीईआरटी सबसे पहले प्रीफर करिए, मैक्सिमम टाइम उसको स्टडी करिए, जितना ही ज़्यादा से ज़्यादा हो सके रिवीजन करिए। सो मुझे इस ओवरऑल ज़्यादातर जो चैप्टर दिख रहा है वो टेंथ का ही दिख रहा है, पर ऐसा नहीं कि नाइन्थ का नाइन्थ का भी इसमें एडेड है। जैसे कि ये रिसोर्सेज की बात कर ले तो मेरे ख्याल से नाइन्थ में ही पढ़ना है ये। एंड ये ओवरऑल ये जो था वो आपका Syllabus सोशल साइंस का था। वही अगर इंडो इस्लामिक कल्चर की बात करें तो ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ना है। एंड उसके अलावा फिर अगर हम बात कर ले, देखिए ये सारी चीज़ यहाँ पे मेंशन है फेमस रूरल के बारे में, ये सारी चीज़ें, Muslim culture in in India, famous Sufis and उलमा के बारे में भी आपको स्टडी करना पड़ेगा। ये हो गया। मैथमेटिक्स में ओवरऑल जो है आपका टेंथ का जो मैथ है वही पूछा जा रहा है, पर इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं रहता है कि नाइन्थ से एकदम नहीं आएगा। नाइन्थ से तो दो चार Question तो लपेट ही देता है, ऐसी बात नहीं है। और ट्रायंगल वगैरह, क्योंकि ट्रायंगल आपको मेरे ख्याल से नाइन्थ में भी पढ़ना है, लाइन्स एंड एंगल कुछ हद तक तो नाइन्थ में भी है मेरे ख्याल से, और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कुछ नाइन्थ में भी है, कुछ टेंथ में भी है। तो आपको थोड़ा बेसिक से हाई लेवल की चीज़ें पढ़नी है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल नॉर्मल पढ़ लेना है। क्योंकि ये ऐसा मैथ्स का भी जो आपका Question है वो एटलीस्ट ट्वेंटी मार्क्स का Question है, तो ट्वेंटी मार्क्स मैटर करता है, आप ये मान के चले। आपका कोऑर्डिनेट भी पूछा जा रहा है। उसके बाद जो रिमेनिंग जो जीके का जो पोर्शन था टेन मार्क्स का, उसमें देख सकते हैं गेम्स एंड स्पोर्ट, यहाँ पे टू टू मार्क्स का मेंशन है। तो मैं तो ये सजेस्ट करूँगा आप Question पेपर पर जाइए, Question पेपर को अच्छे से समझने की कोशिश करिए किस टाइप से पूछा जा रहा है। और एक बात और, जिस भी स्टूडेंट्स को Question पेपर चाहिए होगा तो वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगेन क्या कहता है telegram का link होगा, और वहाँ से एसेस करके आप इस वीडियो को एसेस करिए, यानी कि Question पेपर को। इसके अलावा अगर हम बात करें यानी कि जो कट ऑफ रहा है बीस इक्कीस में इन कोर्सेज में, जैसे कि आपका ह्यूमैनिटीज़ एंड कॉमर्स में। तो जैसा कि स्टूडेंट्स बता रहे थे कट ऑफ़ जो गया है वो फिफ्टी से सेवेंटी के बियॉन्ड में आसपास में गया है। एग्जैक्ट तो नहीं बता सकते क्योंकि एम यू ऐसा कट ऑफ़ रिलीज़ करती नहीं है, पर स्टूडेंट्स ऐसा क्योंकि जिस स्टूडेंट्स का रैंक मान लीजिए कि हंड्रेड के आसपास सॉरी वन हंड्रेड के आसपास आया फिफ्टी के आसपास आया तो वो तो उन्हें तो बहुत हद तक समझ में आ गया होगा कि हाँ कितना रहा है। तो उन लोगों की वजह से ही मैं बता रहा हूँ कि इस बार जो कट ऑफ़ गया है वो फिफ्टी से सेवेंटी गया है। वही अगर आप एएमयू को लेकर अगर अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। दूसरा ये कि अगर आप जिस किसी पे खास टॉपिक पे या फिर कोई कमेंट हो तो कमेंट में कमेंट पूछ लीजिए, मतलब कोई अगर सवाल हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video.